प्रश्पन के दो फ्रेंड्स को एकी लड़के से प्यार हुआ, तो क्या अब इनकी फ्रेंड्शिप सस्टेन होगी? आगे क्या होगा? या आज की हमारी मुवी सोल में, जो 2016 की मुवी है, इसमें हम देखेंगे. अगर आपको वीड़ो अच्छा लगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा. अब बिना किसी दरीके, एक्स्पिनिक्शन स्टार्ट करते हैं. मुवी स्टार्ट होने पर हम हमारी मेन कारेक्टर से मिलते हैं, जिसका नाम है अंसान. अंसान के फ्रेंट जुलाई ने एक नौवेल लिखी थी, इस पर एक प्रोड़क्शन गंबनी मुवी बनाने वाली है. वो जुलाई को ढूण नहीं पा रहे थे, तो इसी वज़े से अंसान से कॉन्टेक्ट करते हैं. अंसान कहती कि जिस लड़की के वारे में बुक में लिखा हुआ है, वो मैं नहीं हूँ. वो यहाँ जूट कह रही थी, इसके बाद जब वो ट्रेंड में ट्रैवल कर रही थी, तो उसका फ्रेंट जैशिंग उसे मिला. यह लास्ट टाइम मिले थे, तो अंसान की शादी होने वाली थी, पर रुगैती है कि मेरा ब्रेकप हो गया. जैशिंग उसे और भी बाते करना चाहता था, पर अंसान उसे इग्नोर कर देती है. जैशिंग ने अपना नंबर उसे दे दिया. इसके बाद घर आकर वो जुलाई के नॉविल को पढ़ना स्टार्ट करती है, और हमें इनकी बचपन की स्टोरी पता चलती है. बचवन में अंसान एक दिन स्कूल में स्कूरल लेकर आई थी, वो इसके पॉकिट से नीचे गिर गई और डारिकली जुलाई के पास जाती है. इसी मुमेंट से इन दोनों में दोस्ती हो गई थी, ये स्कूरल आने के लिए सब को स्कूल में पनीश किया गया, फिर ये दोनों गई और बिल्डिंग का फायर अलाम बजा देती है, इसी तरीके से मिश्यूस करती है, इन दोनों की फ्रेंडशिप बहुत ही काड़ी हो अनसान की मदर हमेशा बिजनेस ट्रिप के लिए जरा दूर रहती है, वो अपनी मदर को इतना पसंद नहीं करती है, इसके बाद जुलाई की मदर ने अनसान को अपनी बेटी की तरह ही प्यार दिया था, एक दिन स्कूल में अनसान को लेने के लिए उसकी मदर आई, पर उस हमेशा एक साथ ही रहना चाहती थी, इसके बाद बहुत सारे साल बीट गए, जुलाई को अच्छे से स्कूल में अनमिशन मिला, अनसान को स्टडी में इतना जादा इंटरेस नहीं था, वो थोड़ी सी स्कूल करती है, थोड़ा सा जॉब करती है, इनकी फ्रेंडशीप अनसान के साथ बहुत ही कमफडेबल थी, यह सब लोग एक ही फैमिली की तरह लगते थे, जुलाई की मदर को लगता है कि अनसान का सिर्फ लग खराब है, इसी वज़े से उसकी लाइफ इस तरीके से है, यह बात अनसान को जरा सही नहीं लगती, आज रात यह दुनों अनस अनसान उसे प्रोटेक करना चाहती थी, कि उसका दिल ना टूटे है, इसी लड़के का नाम था जैमिंग, यह हैंसम है, तो अनसान उसके बाद जाती है और गहती है, तुम हैंसम हो, बहुत सारी लड़के तुम भाव देती होंगी, पर मेरे फ्रेंड को तुम पसन आयो, उ आज के दिन लाबरेरी में जैमिंग से जुलाई मिली, यह एकजाम में एक दूसरे के आगे पीछे ही बैठते थे, तो बुक्स के रिलेटर जरा डिसकस करते हैं, जुलाई को एक बुक मिल ने रही थी, तो जैमिंग ने उसे दिलाने के लिए मदद कर दी, जुलाई उसके पास आई, उसके गाल पर किस करती हैं, इसके बाद यह दोनों कपल बन गए थे, जुलाई जैमिंग की भी शैडो में चलती है, यानि क्यों उसके साथ हमेशा रह सके, एक दिन ने दोनों हैंग आउट करते हैं, अनसान एक बार में काम करती थी, और यही पर उसका बॉइफ इन दोनों ने राइट हैंड आगे किया, और एक दूसरे का हैंड होल्ड कर लेते हैं, क्लेरी इन दोनों में फर्स मिटिंग के बाद जरा केमिस्ट्री डेवलप हो रही थी, इसके बाद जुलाई यहाँ पर आई, पर तब यह अनसान का बॉइफ्रेंड उसके लिए गाना जरते-जरते जुले बहुत ही ठक गए, वो कहती है, तुम दोनों आगे जाओ, वो जरा आराम करकर उपर आएगी, वो दोनों फिर उपर जाकर प्रे करते हैं, अनसान ने जैसिन से कहा, कि तुम बहुत ही अजीब हो, तुम गॉड पर बिलिव नहीं करते हैं, पर फिर भी बिलिव नहीं भी करते हैं, फिर भी आपको रिस्पेक्ट देनी चाहिए, उसने अपने गले से लॉकेट निकाला, वो कहता है कि जब मैं छोटा था, तो बहुत भी बीमार बढ़ गया था, मेरी मदर ने प्रे करकर मेरे लॉकेट लाया था, इसके बाद मैं ठीक हो गया, त जुलेई उनका बाहर वेट कर रही थी, इस दोनों थोड़े से डर जाते हैं, और जिस तरीके से जुलेई बिहेव कर रही थी, इससे पता चलता है कि उन्होंने इन दोनों को देख लिया है, फिर भी उडिसाइड करती कि इस बात को इनोर करेगी, इस दिन के बाद जाते हैं जुलेई और अनसाने दोनों बहुत ही इमोशनल हो गई थी, अनसांग जुलेई से कहती है कि वो मुझसे बहुत ही प्यार करता है, जुलेई ने भूझा कि अगर उसने एक दिन तुमसे प्यार करना बन कर दिया, तो क्या करोगी, अनसांग कहती कि मैं तुमारे प हर्ट हो गई थी, वो जैमिंग से बहुत प्यार करती है, और अंसांग के लिए उसे छोड़ नहीं सकती, तो इसलिए उसने उसे जाने दिया, इसके बाद जुले और अंसांग की लाइफ बहुत ही अलग-अलग थी, अंसांग अपने बॉइफरेंड के साथ है, कि उसे स्टेबल लाइफ जीनी चाहिए, अब और भी थोड़ा टाइम गुजर चुगा था, अंसां के बॉइफरेंड ने उस पर चीट किया, तो उसे छोड़ कर वो अकेली घूमने के लिए चली जाती है, अलग-अलग प्लेसेज पर न्यू फ्रेंड्स बनाते हुए, न्यू न्यू प्लेसेज घूमती है, पैरलल में जुले के पैरन्स उसे जैशिंग से शादी करने के लिए प्रेशर कर रहे थे, उन्होंने तीन साल बाद शादी करने का डिसाइड कर लिया, और थोड़ा टाइम गुजरा और जुले को पैंग में जॉब मिल गया था, अंसां की मदर की टेथ हो जाती है, जुले को जॉब मिलने के बाद वो बहुत ही स्टेबल लाइफ जीने लग जुले को प्रामिस करकर जाता है, जब दो साल बाद वो लोटेगा तो एक दोनों शादी कर लेंगे, जैमिंग की जाने से जुले बहुत ही हार प्रोकन हो गई थी, वो जब घर पर आए तो अंसांग उसका वेट कर रही है, अंसांग भी अपनी लाइफ से अलग अलग प्ल आपस आ गई, अंसांग के पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, वो एक घटिया से होटल में रहने वाली थी, पर अंसांग उसे एक अच्छा सा रोम बुक कर देती है, बाद में एक जगा पर वो डीनर के लिए अंसांग गहती है कि आज मैं ही पे करूंगी, क्योंकि तुमने म वरी वाइन मिल जाती है, ये बात जुलई को अच्छे नहीं लगती, वो गहती है कि इतने साल तुम इसी तरीके से रहती है हो, अंसां ने कहा कि लाइव तुम्हें अच्छी या बुरी सारी चीज़ी देती है, तुम्हें उसे एक्सेप्ट करना पड़ता है, अंसां के बा सालों पहले सब को चीज़े बाट ली थी, इसका मतलब जुले ने उसे जाने दिया था, इसे के बारे में वो बात कर रही थी, जुले भी गुसा होगे, वो गहती है, तुमने भी मेरे लिए जो भी लेटर लिखा, उसके नीचे हमेशा तुमने जैशिंग के बारे में अंसांग अपनी प्रिवेस लाइफ से तंग आ चुकी थी, तो यहाँ पर उसने एक स्टेबल जॉब ले लिया था, वो गहती कि अब मैं शादी भी करने वाली हो, उसका बॉइफरेंट मैरेट था, पर वो अपनी वाइफ को डिवास देने वाला है, उसने जैशिंग से अं तो उसे पूरी तरीके से इग्नोर करता है, वो अपनी रिलेशनशिप को लेकर बहुत ही इंसिक्योर हो रही थी, वो एक दिन डारेटली जैशिंग के घर पर बोज़ गए, तो जैशिंग अंसान को अपने घर लेकर जा रहा था, वाफरेंट के मरने के बाद अंसान हार्ट प्रोकन थी, उसके अपास रहने के लिए घर भी नहीं था, तो इसलिए जैशिंग ने उसे हेल्प की थी, इन सारी बातों से जुले ही बहुत जादा गुस्सा हो गई थी, वो उससे कहती कि तुम्हें क्या लगता है, जैशिंग तुमसे प्यार करता है, उसे सिर्व मैं ही लाइफस्टैल थी, उस लाइफस्टैल में किसी भी आदमी तुमसे प्यार नहीं किया, वो सिर्व तुम्हारे यूज करे थे, इस वर्ड में तुम्हें कोई भी प्यार नहीं करता, तुम मेरी फ्रेंड थी, मैंने तुम्हें सब कुछ दिया, और तुम मुझसे मेरा प्या करने के लिए रणिंग कर रहा था अंसांग वे उसके साथ आए जैसिंग ने उसे कहा कि आप में तुमसे नहीं मिल सकता हम दोनों को बहुत पहले स्टॉप हो जाना चाहिए था अंसांग ने फिर जैसिंग का लॉकेट उसे वापस कर दिया और यहां से चली जाती है हम मूवी को बन कर देती है फिर से हमारी फ्लैश बैक में स्टोरी कंटिन्यू होती है इनके जगड़े के बाद जैसिंग जुली से मिलने के लिए आया वो कहता है कि मैंने एक अपार्मेंट ट्रेंड की है मैं चाहता हूँ हमेशा पूरी लाइफ तुम मेरे साथ ही रहो जुले ने कह पर वो अपनी लाइफ के साथ अब कुछ भी कर सकती थी फ्री थी वो डिसाइड करती है कि उसे भी अनसांग की तरह अलग-अलग प्लेसेश घूमना है जो हमेशा से चाहती थी उसकी मदर ने कभी उसे सपोर्ट नहीं किया था पर अब कहती है एक औरत की लाइफ हार्ड हो एक अच्छा घर है जहाब और अपने बॉइफ्रेंड के साथ रहती है यह दोनों शादी भी करने वाले थे उसका बॉइफ्रेंड भी बहुत ही स्वीट था यह दोनों मिले हैंग आउट किया और इसके बाद जुले यहां से चाह रही थी अनसांग चाहती थी कि जुले उस के साथ ही रूखे और जुले चाहती थी कि अनसांग उसके साथ वर्ल्ड खुमें पर यह पॉसिबल नहीं था इसके बाद फिर से प्रेजेंड में अचानक से जैशिंग को अनसान की डॉर्टर का कॉल आता है यह दोनों कैफे में मिले अनसांग की डॉर्टर जैशिंग से बुच्छती है क्या तुम मेरे फादर हो मेरे मदर ने जो भी लेटर से लिखे इसके नीचे तुमारे बारे में उसने पूछा हुआ था जैशिंग को बात बहुत ही फनी लगती है अनसांग के डॉर्टर ने उसे एक भुग दिखाए यह कहती है कि मेरी मदर ने लिखा है जैशिंग कहता है कि तुमारे मदर ने उसके फ्रेंड जुले ने लिखा है अनसांग की डॉर्टर कहती कि नहीं मेरी मदर जुले के नाम से लिखती है इस बात से जैशिंग को शौक लगा और तभी यहाँ बर अनसांग आ गई थी अनसांग की डॉर्टर को घर पर छोड़ आने के बाद ये दोनों बात करते हैं जैशिंग कहता है तुमने नौवल में जो एंडिंग की है ये ज़रा अलग की है अब सच क्या हुआ ये मुझे बता अंसांग उसे कहती है कि जब जुली मुझे मिलने के लिए आई थी तब उस वक्त वो प्रेगनन थी एक्चुल में जै अंसांग ने पुछा कि तुम अब यहां क्यों आई हो वो गहती कि जब मुझे पता चला कि मैं प्रेगनन हूँ तो अपना सा मुझे सिर्फ तुमारे पास आना ही लगा इन दोनों ने एक दूसरे को माफ कर दिया था इसके बाद जुली की डिलेवरी होने तक ये दोनों ए देना चाती उसे पता है कि अंसांग उसके बेबी का अच्छा सा खयाल रखी की एसाफ सुनने के बाद जैशिंग के आखों में भी आसू आगे वो अंसांग से पर्मिशन लेता है कि क्या मैं मेरी डॉर्टर से मिल सकता हो और अंसांग ने उसे हा कहा ये जो सब कुछ उसने इसे साड इंडिंग नहीं देना चाहती थी वो अपने माइंड में अपने फ्रेंड को हमेशा फ्री देखती है अलग-अलग प्लेसेज घुमता और खुछ देखती है तो इसी वाज़े से अपने नौवेल में उसने जुलई को एक हैपी इंडिंग दी ये नौवेल एक तर लाइफ क्या होती है अंसांग आज भी अपनी शैडो में जुलई कोई पाती है वह हमेशा उसकी लाइफ का पार्ट रहेगी उसकी बेटी को अपनी बेटी मानती है और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है ये मूवी हमें एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी फ्रेंड्श और एक ने मूवी के साथ तब तकी लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे है